नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं NewsClick का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। पेट्रो डकैती, सार्वजनिक लूट का सरकारी ब्लूप्रिंट। एक साल के संघर्ष के बाद से जेल से रिहा आसिफ, देवांगना और नताशा, कहा संघर्ष जारी रहेगा। ओएफ़बी के निगमीकरण के खिलाफ रक्षा कर्मचारी महासंघ का अनिश्चितकालीन हड़ताल पर विचार विमर्श। यूपी, चार महीने में बाईस हजार जल निगम कर्मचारियों को नहीं मिला वेतन और पेंशन। एल्गार मामला, अदालत ने Stan Swamy को अस्पताल में रखने की अवधि बढ़ाई। और आखिर में हम बात करेंगे कोरोना अपडेट की। मौत के आंकड़े घटे, लेकिन अभी भी 24 घंटों में डेढ़ हजार से ज्यादा मौतें। कुछ साल पहले पेट्रोलियम उत्पादों की कीमतों को नियंत्रण मुक्त कर दिया गया था और इन कीमतों को बाजार से जोड़ दिया गया था। केंद्र सरकार अब इसका इस्तेमाल लोगों पर अप्रत्यक्ष कर लादने के लिए करता है। उदाहरण के लिए चार बड़े महानगरों दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई को ही ले लें। इन महानगरों में पेट्रोल की औसत कीमतें 2014 से 15 की तकरीबन अंठावन दशमलव नौ एक रुपये प्रति लीटर से बढ़कर 15 जून 2021 को अंठानवे दशमलव दो छह रुपये हो गई है। कीमतों में यह बढ़ोतरी सात सालों में लगभग सड़सठ प्रतिशत की है। इसी तरह इस अवधि में diesel की औसत कीमत अड़तालीस दशमलव दो छह रुपये प्रति लीटर से बढ़कर इक्यानवे दशमलव शून्य एक रुपये प्रति लीटर हो गया है, जो कि चौंका देने वाली तकरीबन नवासी प्रतिशत की वृद्धि है, जैसा कि इस चार्ट में दिखाया जा रहा है। पिछले कुछ सालों में दैनिक कीमतों की यह पूरी सूची पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय के तहत काम करने वाले पेट्रोलियम योजना और विश्लेषण प्रकोष्ठ के पास उपलब्ध है। भारत भारत अपने ज्यादातर पेट्रोलियम उत्पादों की जरूरतों को अन्य देशों से एक निश्चित सम्मिश्रण में कच्चे तेल का आयात करके और फिर इसे पेट्रोल, diesel, एलपीजी और दूसरे उपयोगी रसायनों सहित विभिन्न उत्पादों में रिफाइन करके पूरा करता है। अक्सर यह कह दिया जाता है कि कच्चे तेल की बढ़ती इस वैश्विक कीमतों के चलते ही घरेलू कीमतें बढ़ रही हैं। इससे बड़ा झूठ कुछ और हो ही नहीं सकता। जैसा कि स्क्रीन पर मौजूद चार्ट से पता चलता है कि पिछले सात सालों में कच्चे तेल की कीमतें 2014 से 15 की औसतन छियालीस दशमलव पाँच नौ डॉलर प्रति बैरल से बढ़कर मई 2021 से 22 में छाछठ दशमलव नौ पाँच डॉलर प्रति बैरल हो गई है, जो कि तकरीबन चौवालीस प्रतिशत की बढ़ोतरी है। लेकिन इसके मुकाबले घरेलू कीमतों में बहुत ज़्यादा वृद्धि हुई है, जो यह दर्शाता है कि पेट्रोल और diesel की आसमान छूती कीमतों का कच्चे तेल की अंतर्राष्ट्रीय कीमतों से कोई लेना देना नहीं है।
पिछले एक साल से बिना सबूत के तिहाड़ जेल में बंद जामिया मिलिया इस्लामिया के छात्र आसिफ इकबाल तन्हा और जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय की छात्रा देवांगना कालिता और नताशा नरवाल को गुरुवार शाम को रिहा कर दिया गया। रिहाई इतनी भी आसान नहीं थी। उच्च न्यायालय ने 15 जून को ही इन्हें जमानत दी थी, लेकिन पुलिस औपचारिकताओं का बहाना बनाकर इन्हें रिहा नहीं कर रही थी। गुरुवार को न्यायालय ने पुलिस को फटकार लगाई और कहा, जमानत मिलने के बाद उन्हें जेल में रखना गैर कानूनी है। इसके बाद आनन फानन में उन्हें शाम को अंततः रिहा कर दिया गया। उनकी रिहाई के बाद स्वागत के लिए जेएनयू, जामिया और डीयू से बड़ी संख्या में छात्र और कई सामाजिक कार्यकर्ता आए थे। उनकी रिहाई के समय वहाँ छात्र इंकलाब जिंदाबाद, सारे पिंजड़े तोड़ेंगे, इतिहास की धारा मोड़ेंगे और दिल्ली दंगे की कथित साजिश में जेल में बंद अन्य छात्र और युवा नेता जिन्हें दिल्ली पुलिस ने आंतरिक आतंक रोधी कानूनों के तहत जेल में कैद कर रखा है, उनकी रिहाई के लिए भी नारे बुलंद किए गए। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड को भंग करने और इसे सात सरकारी स्वामित्व वाली कॉरपोरेट संस्थाओं के तौर पर स्थानांतरित करने के लिए का केंद्र सरकार का फैसला रक्षा कर्मचारियों के महासंघों को ऐसा लगता है कि गवारा नहीं है, जिसके चलते कर्मचारी महासंघों को एक बार फिर से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाने के लिए विचार करना पड़ रहा है, जिसे पूर्व में उन्होंने पिछले वर्ष स्थगित कर दिया गया था। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने बुधवार को 246 साल पुराने ओएफबी के निगमीकरण करने की योजना को मंजूरी दे दी है, जो एक संयुक्त निकाय है जिसके तहत देश भर में 41 आयुध कारखानों की देखरेख की जाती है। विभिन्न मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस बोर्ड को सात नए डिफेंस पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स में तब्दील किया जाना है। बृहस्पतिवार को तीन मान्यता प्राप्त महासंघों ने एक संयुक्त बयान में कहा कि आयुध कारखानों में कार्यरत समूचे कार्यबल, जिसमें बयासी हजार कर्मचारी और चार लाख रक्षा क्षेत्र के कार्यरत सिविलियन कर्मचारी शामिल हैं, ने केंद्र के इस फैसले को खारिज कर दिया है। महासंघों ने सभी राजनीतिक दलों, ट्रेड यूनियनों, केंद्र सरकार के कर्मचारियों और देश के लोगों से इस स्याह फैसले के खिलाफ विरोध करने की अपील की है। All India Defence Employees Federation, Indian National Defence Workers Federation और आरएसएस से संबद्ध भारतीय प्रतिरक्षा मजदूर संघ ने अपने संयुक्त हस्ताक्षरित बयान में कहा है कि इसका देश की राष्ट्रीय सुरक्षा एवं रक्षा तैयारियों पर गंभीर दुष्प्रभाव देखने को मिल सकता है। उत्तर प्रदेश जल निगम के करीब 9018 कर्मचारियों को पिछले चार महीनों से वेतन नहीं मिला है, जबकि तेरह पचासी रिटायर्ड कर्मचारियों को फरवरी से पेंशन नहीं मिली है। विभाग ने इसकी वजह फंड की कमी को बताया है। उत्तर प्रदेश जल निगम के स्टाफ और रिटायर्ड कर्मचारियों ने फैसला किया है कि वह अगले हफ़्ते से अनिश्चितकालीन प्रदर्शन करेंगे। मार्च में जल निगम के कर्मचारियों ने वेतन पेंशन न मिलने के खिलाफ धरना दिया था, जिसके बाद मुख्यमंत्री योगी आदित्य ने अधिकारियों से कहा था कि कर्मचारियों को होली से पहले तीन महीने का वेतन दिया जाए, लेकिन उनके आश्वासन के बावजूद फरवरी, मार्च, अप्रैल और मई का वेतन पेंशन अभी भी लंबित है। बंबई उच्च न्यायालय ने Elgar Parishad माओवादी संबंध मामले में आदिवासी अधिकार कार्यकर्ता Stan Swamy को शहर के एक निजी अस्पताल में रखे जाने की अवधि बृहस्पतिवार को 5 जुलाई तक के लिए बढ़ा दी। अस्पताल ने अदालत को एक रिपोर्ट सौंपकर कहा था कि उनका स्वास्थ्य नाजुक बना हुआ है, जिसके बाद यह आदेश जारी किया गया। उच्च न्यायालय ने 28 मई के आदेश के बाद स्वामी को विचाराधीन कैदी के रूप में नवी मुंबई की तलोजा जेल से इलाज के लिए उपनगरीय बांद्रा स्थित होली फैमिली हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया था। स्वामी पार्किंसंस सहित कई बीमारियों से ग्रसित हैं। स्वामी ने अपने वकील मिहिर देसाई के ज़रिए इस साल की शुरुआत में उच्च न्यायालय का रुख किया था और स्वास्थ्य आधार पर उपचार और अंतरिम जमानत का अनुरोध किया था। निजी अस्पताल में उनके कोरोना वायरस से संक्रमित होने की पुष्टि हुई थी और उन्हें आईसीयू में भर्ती किया गया था। शुक्रवार यानी 18 जून को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के बासठ नए मामले दर्ज किए गए। इसके अलावा इस दौरान करीब दो महीने बाद 2000 से कम यानी एक हज़ार पाँच सौ इक्यानवे मरीजों की मौत हुई है। आंकड़ा घटा है, लेकिन अभी भी चिंता बनी हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित अट्ठासी हजार चार सौ अंठानवे मरीजों को ठीक किया गया और कुल एक्टिव मामलों में अट्ठाईस हजार चौरासी मामले कम हुए। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर दो करोड़ संतानवे लाख इकसठ हजार सात सौ उनहत्तर हो गई है, जिनमें से अब तक तीन लाख बयासी हजार नौ सौ इकतीस लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित छियानवे दशमलव शून्य दो फीसदी यानी दो करोड़ पचासी लाख बहत्तर हजार नौ सौ सड़सठ मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर दो दशमलव छह आठ फीसदी यानी आठ लाख छब्बीस हजार सात सौ चालीस हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की 26 करोड़ पैंतालीस लाख सैंतीस हजार दो सौ पैंतालीस डोज दी जा चुकी है, जिनमें से बत्तीस लाख इकतालीस हजार चार सौ तिरासी वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारे हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।